करभान जिला परिषद सदस्य के लिए 5 अक्टूबर को मतदान होना है, जहां कांग्रेस, शिवसेना, भाजपा ने अपने प्रत्याशियों को चुनाव मैदान में उतारा है। इसी के चलते क्षेत्र में प्रचार सभाओं का दौर चल रहा है। चुनावी सभाओं के जरिए प्रत्याशी मतदाताओं को लुभाने की कोशिश कर रहे हैं। वहीं प्रत्याशी मतदाताओं के घर जाकर अपने लिए मतदान करने की गुजारिश कर रहे हैं। जैसे जैसे चुनाव पास आ रहा है, उसके चलते प्रचार सभाओं का दौर शुरू हो चुका है। शुक्रवार को पालोरा करभांड ग्राम में कांग्रेस प्रत्याशी अर्चना भोयर के लिए प्रचार सभा का आयोजन किया गया था, जिसमें जिलाध्यक्ष राजेंद्र मोयक, युवा नेता बंटी शेखी, विधायक अभिजीत वंजारी प्रमुखता से मतदाताओं को सभा के माध्यम से मतदाताओं को रिझाने के लिए आह्वान करते नजर आए। वहीं बंटी शेखे ने अपने भाषण में कहा कि केंद्र की सरकार आम आदमी की सरकार नहीं है, पूंजीपतियों के लिए काम कर देश को बर्बाद करने में लगी है। जरूरी चीजों के दाम आसमान छू रहे हैं, महंगाई बेलगाम होती जा रही है, बेरोजगारी पनपती जा रही है। शिक्षा क्षेत्र में केंद्र सरकार पूरी तरह फेल हो चुकी है। मतदाताओं में केंद्र सरकार के खिलाफ देश में रोष पनपता जा रहा है। देश को विकास की ओर ले जाने में कांग्रेस पार्टी ही एकमात्र पार्टी है जो देश का विकास कर सकती है। देश को बर्बाद होने से बचाना है तो कांग्रेस प्रत्याशी को ही जिताना जरूरी है। क्षेत्र को विकास की ओर ले जाना है तो कांग्रेस प्रत्याशी को भारी मतों से जीत दिलाना मतदाताओं का काम है, जो देश के हित में होगा। तभी जिला परिषद क्षेत्र में युवाओं को रोजगार मुहैया कराया जा सकता है। किसानों को अपना हक दिलाना है तो वह कांग्रेस प्रत्याशी ही दिला सकता है, तभी विकास की गंगा बहेगी। इस अवसर पर जिलाध्यक्ष राजेंद्र मोयक ने भी केंद्र में बैठी भाजपा सरकार के खिलाफ रोष प्रकट करते हुए कांग्रेस प्रत्याशी को भारी मतों से जिताने का आह्वान मतदाताओं से किया। वहीं विधायक अभिजीत वंजारी ने अपने भाषण में कहा कि आने वाले दिनों में भाजपा महाराष्ट्र में कभी भी सत्ता में नहीं आएगी। भाजपा की सत्ता रहते लोगों के लिए काम नहीं करने से लोगों में भाजपा के खिलाफ रोष व्याप्त है। इस प्रचार सभा में तालुका अध्यक्ष दयाराम भोयर, श्रीधर झाड़े, वीरेंद्र गजभिये, करभांड ग्राम पंचायत सरपंच हेमराज दरने, उप सरपंच लांजेवार, प्रत्याशी अर्चना भोयर, पंचायत समिति सभापति मीना कावड़े, उप सभापति चैतन देशमुख, ईश्वर थोटे, अशोक चिकले, श्रीहरि भड़, आशीष भड़ और भी कांग्रेस नेताओं के साथ भारी संख्या में कांग्रेस कार्यकर्ता मतदाता मौजूद थे। BCN news के लिए पारशिवनी से रुपेश खंडारे की रिपोर्ट।